नमस्कार मित्रों, gurukul की इस व्याख्यान माला में आप सब लोगों का स्वागत है। मैं Dr. Pankaj Kumar Mishra आप लोगों के सामने मृच्छकटिकम लेकर के उपस्थित हूँ और हम लोग मृच्छकटिकम के छठे अंक को क्रमशः समझने की कोशिश कर रहे हैं। एक एक वाक्य, उस वाक्य से निकलने वाले जो विविध पक्ष हैं उनको जानते हैं। तदनुसार हम लोग जहां पढ़ने की कोशिश कर रहे थे, जानने की कोशिश कर रहे थे, वहां हमने पाया कि जो चंदनक और वीरक है उनकी नजर एक गाड़ी पर जाती है। क्योंकि वो दोनों अपने अन्य सुरक्षा कर्मियों के साथ जेल तोड़ करके भागने वाला जो बंदी है आर्यक, उनको पकड़ने की कोशिश कर रहा है कि वो उसे वापस पकड़ करके फिर जेल में बंद किया जाए। और इस क्रम में पूरे नगर की सुरक्षा व्यवस्था को टाइट कर दी गई है, मजबूत कर दिया गया है। और उसी क्रम में, बातचीत के क्रम में जब गाड़ियों को आगे बढ़ाने का उपक्रम शुरू होता है, एक एक गाड़ी को लेके चलते हैं कि उसी बीच में एक और गाड़ी आती है, जिस गाड़ी का जो गाड़ीवान है उनसे पूछताछ की जाती है और पूछताछ के बाद ज्ञात होता है कि उस गाड़ी में वसंत सेना बैठी है और वह जो गाड़ी है चारुदत्त की है। वसंत सेना चारुदत्त के पास पुष्पकरंडक नामक जीर्णोद्यान में मिलने के लिए जाती है। बस ये सूचना मिलती है। उसके बाद वीरक और चंदनक जो सुरक्षाकर्मी है उन दोनों में एक संवाद होता है और चंदनक कहता है कि जाने दो भाई गाड़ी, चूंकि आर्य चारुदत्त की और वसंत सेना है, दोनों विश्वस्त और विश्वसनीय व्यक्ति हैं, उनको जाने दो। वीरक कहता है कि नहीं भाई, ऐसे कैसे जाने दे दूं, ये कौन आर्य चारुदत्त है मैं तो नहीं जानता, कौन वसंत सेना है मैं तो नहीं जानता, तो इसलिए हम प्रॉपरली गाड़ी की चेकिंग करेंगे। संवाद होता है, चंदनक कहता है कि अरे भाई तुम आर्य चारुदत्त को नहीं जानते हो क्या, तुम वसंत सेना को नहीं जानते क्या? भाई ये चारुदत्त और आर्य वसंत सेना, आर्य वसंत सेना ठीक उसी प्रकार से है जिस प्रकार से आकाश में चांदनी के साथ साथ चंद्रमा विद्यमान होता है। और अगर तुम वसंत सेना और चारुदत्त को नहीं जानते तो समझो तुम चांदनी के साथ, ज्योत्सना के साथ उस चंद्रमा को भी नहीं जान पा रहे हो। फाइन, डन। एक बड़ा सुंदर शब्द है, ज्योत्सना सहितम चंद्रमपि त्वम न जानासि।
चारुदत्तम न जानासि, वसंत सेनाम न जानासि, ज्योत्स्ना सहितम चंद्रमपि त्वम न जानासि। अब देखिए इसको, इस बिंब को हम पकड़ने की कोशिश करते हैं। ज्योत्स्ना स्त्रीलिंग शब्द है, चंद्र पुल्लिंग शब्द है। ठीक उसी प्रकार वसंत सेना स्त्रीलिंग शब्द हुआ, चारुदत्त वसंत सेना है। तो ज्योत्स्ना सहितम का अर्थ हो गया वसंत सेना सहितम और चंद्रम का अर्थ हो गया चारुदत्तम। लेकिन प्रश्न यह उत्पन्न होता है कि हम जानते हैं कि चंद्रमा और ज्योत्स्ना में, चाँद और चांदनी में अविनाभाव संबंध होता है, इनसेपरेबल रिलेशन है। अर्थात चंद्रमा से चांदनी को अलग नहीं किया जा सकता। तो आखिर क्या पूरे के पूरी पूरी की पूरी उज्जैनी में या उस नगर में लोगों को वसंत सेना और चारुदत्त के संबंध के विषय में जानकारी है क्या? यदि जानकारी है तब तो ये बड़ी सुंदर बातें हैं कि चारुदत्त और वसंत सेना जो है अन्योन्य भाव से युक्त है, दोनों प्रणयाबद्ध है, दोनों एक दूसरे के लिए समर्पित है, दोनों में अद्वैत संबंध है। यदि यह है तब तो यह कथन सत्य है। लेकिन यदि ऐसा नगर में जानकारी लोगों को नहीं है तो फिर चंदनक के द्वारा यह वाक्य का जो प्रयोग है, ऐसा कहा जाना जो है, वो मैं समझता हूँ कि औचित्य दोष इसमें है, अनौचित्य है, क्योंकि बिना ज्ञान के इस प्रकार के किसी विषय में जानकारी देना संबंध स्थापित नहीं हो रहा। लेकिन चलिए <coughs> हम ऐसी जानकारी को सत्यापित करते हैं कि हो सकता है कि दोनों के प्रणय के विषय में पूरी प्रजा जानती हो, और इसलिए चंदनक ने ज्योत्स्ना सहितम चंद्रम ऐसा शब्द प्रयोग किया है चारुदत्त और वसंत सेना के लिए। फिर उसी को कंटिन्यू करते हैं, आगे बढ़ाते हैं कि कस्तम गुणारविंदम शील मृगांक जनो न जानाति आपन्न दुखमाक्षम चतुः सागर सारम रत्नम। देखिए, चतुः सागर सारम रत्नम, जो चारों समुद्रों का जो सारभूत रत्न है उसके समान, आपन्न दुखमाक्षम, दुख को साक्षी, दुख को प्राप्त हो जाने वाला, गुणारविंदम, गुणों गुण रूप में कमल, शील मृगांक और स्वभाव से चंद्रमा के समान उस व्यक्ति को कह जनः तम चारुदत्तम न जानाति, उस चारुदत्त को नहीं जानता। भाई ये वो चारुदत्त है जो गुण में कमल के समान है। अरविंद का अर्थ कमल है, कमल के समान है। हमारी साहित्यिक परंपरा में कमल को अत्यंत सुंदर माना जाता है, खिले हुए कमल को सारे गुणों से युक्त माना जाता है। इसीलिए यहाँ पे चारुदत्त के लिए कहा कि मानो गुण रूप में अरविंद हो, अर्थात जिसमें किसी भी प्रकार का अवगुण न हो। शील मृगांक स्वभाव से चंद्रमा के समान, अर्थात सबके प्रति शीतल व्यवहार करने वाला वह चारुदत्त है।
आपन्न दुखम, दुख को प्राप्त वह सारे उस जो उस समय चतुः सागर की अवधारणा है। अब चतुः सागर में कौन कौन गिना जाए, क्या गिना जाए अलग है। आज तो सागरों की संख्या काफी वृद्ध है, लेकिन हमारी जो पौराणिक परंपरा है उस पौराणिक परंपरा में चार सागरों की अवधारणा है, चार समुद्र की अवधारणा है। तो मानो चारों समुद्रों का जो सार रत्न है, जो श्रेष्ठ रत्न है, उस रत्न के समान इस चारुदत्त को कौन नहीं जानता, कौन ऐसा व्यक्ति नहीं जानता कि जिसकी गाड़ी को तुम कह रहे हो चेक करने के लिए, अरे ओ विरक्त, कुछ तो लिहाज करो, कुछ तो सोचो कि इतना बड़ा, इतना सुंदर, इतना बढ़िया व्यवहार वाला व्यक्ति है, उसको जाने दो। और आगे कहता है कि द्वावेव पूजनीया विह नगर्याम तिलक भूतौ च आर्या वसंत सेना धर्मनिधिश्च चारुदत्तश्च। अब जरा इसको समझिए कि कह रहे हैं यह नगर्याम, यानी इस नगरी में द्वावेव पूजनीय, दोनों ही पूजनीय है, दोनों ही पूजा के योग्य है, आदरणीय है, सम्माननीय है, स्तुत्य है, प्रणम्य है। कौन कह रहा है यह नगर्याम तिलक भूतो, इस नगरी में तिलक के समान जो दोनों वसंत सेना और चारुदत्त हैं वे पूजनीय हैं। अब तिलक भूत, तिलक हम आप जो हमारा जो पूरे शरीर का जो सबसे श्रेष्ठ स्थल होता है ललाट, उस ललाट की शोभा को बढ़ाने वाला जो तत्व है उसको तिलक कहते हैं। तो मानो नगरी जो है इस पृथ्वी का ललाट हो और उस नगरी की शोभा को बढ़ाने वाले जो दो व्यक्ति हैं चारुदत्त और वसंत सेना, वो दोनों तिलक के समान हैं और इसलिए वो इस नगरी की शोभा हैं, इसलिए वे पूजनीय हैं। नाम भी है आर्या वसंत सेना और धर्मनिधिश्च चारुदत्तश्च, धर्मनिधिश्च चारुदत्तश्च। अब इसको समझ लीजिए। देखिए, हमने जब यहां पे आर्या वसंत सेना पढ़ा तो यहां पर इस आर्या का अर्थ वह अर्थ नहीं होगा जब चेटी या चेट आर्या वसंत सेना कह के संबोधित करते हैं, क्योंकि आर्या यहां पर विशिष्ट एक सुपरलेटिव एडजेक्टिव के रूप में यहां पर विद्यमान है। और ठीक उसी तरह जिस प्रकार के धर्मनिधि, क्योंकि धर्मनिधि शब्द अर्थात धर्मों की खान, यानी जितने भी श्रेष्ठ कर्म होते हैं, जितने भी अच्छे कार्य होते हैं, ऐसे सद्गुणों का जो खजाना है, सत्कर्मों का जो खजाना है, कोष है, वे चारुदत्त है। तो चारुदत्त के लिए तो धर्मनिधि विशेषण हमें समझ में आ रहा है, लेकिन यहां पर केवल आर्या मात्र कह देंगे, आर्या वसंत सेना जैसा कि चेटी या चेट कहते हैं, तो वो अर्थ में हीनता होगी। इसीलिए आर्या का भी अर्थ हम यहां पर लेंगे श्रेष्ठ गुणाभूता।
जितने भी श्रेष्ठ गुण हैं, आर्य का मतलब ही होता है श्रेष्ठ, तो श्रेष्ठ गुणों से युक्त जो है यह वसंत सेना है, और श्रेष्ठ गुणों से युक्त वसंत सेना और पूरे से पूरे जो श्रेष्ठ सत्कर्मों का जो कोष है, ऐसा कोष चारुदत्त, दोनों ही इस नगरी में तिलक के समान हैं और दोनों जो है वे पूजनीय हैं। तो इसलिए भाई वीरक, इनकी गाड़ी को जाने दो। वीरक कहता है, अरे चंदनक, जानामि चारुदत्तम वसंत सेनाम च सुष्ठु जानामि, परम प्राप्ते च राजकार्ये पितरमप्यहम न जानामि। देखो भाई, मैं चारुदत्त को जानता हूँ और मैं वसंत सेना को भली भांति जानता हूँ, अर्थात दोनों को अच्छी तरीके से मैं जानता हूँ। लेकिन प्राप्ते च राजकार्ये, जब मुझे राजा के, जब मुझे राज्य का कार्य मिल चुका है, सुरक्षा व्यवस्था का मैं अधिकारी बन चुका हूँ, तो जब मैं अपने कार्य में लीन रहता हूँ तो अपने मैं पितर को भी, अपने पिता को भी नहीं, अपने दादा को भी नहीं, अपने किसी भी रिलेटिव तक को मैं नहीं पहचानता। अर्थात मेरे लिए सब समान है, चाहे वो ए हो, चाहे बी हो, चाहे अच्छे हो, चाहे बुरे हो। हम इस कार्य के लिए नियुक्त हैं और चूँकि इस कार्य के लिए नियुक्त हैं इसलिए हमें इस गाड़ी का छानबीन करना ही पड़ेगा। मित्रों, सही अर्थों में अगर देखा जाए, अगर हम भावना से निकल के बात करें, हम इमोशन से, अपने दिल से बाहर निकल करके बात करें, तो निसंदेह वीरक जो है यहाँ पर प्रशंसनीय है। लेकिन जब हम नाटक देख रहे होते हैं ना, तो वीरक हमें विलन प्रतीत तो होता है, क्योंकि वो उसकी गाड़ी को पकड़ने के लिए तुला पड़ा है। और हम जानते हैं कि जिस गाड़ी में वसंत सेना की बार बार चर्चा हो रही है, उस गाड़ी में वसंत सेना नहीं है, उस गाड़ी में आर्यक बैठा है। तो गाड़ी की छानबीन अगर हो जाएगी तो आर्यक पकड़ा जाएगा। लेकिन हम जो ऑडियंस होते हैं, हम जो पाठक होते हैं, हमारी सहानुभूति जो होती है वो एंटागोनिस्ट के लिए होती है, वे पक्ष के जो चरित्र हैं उनके लिए होते हैं और जो विपक्ष है उनके नहीं होते हैं। लेकिन विपक्ष में भी कभी-कभी अच्छा व्यक्ति होता है, तो ऐसे विपक्षियों में जो एक अच्छा व्यक्ति है वो वीरक है, जो हमारे लिए अनुकरणीय केवल इसलिए है कि अपने कार्य पर, अपने कर्तव्य पर वह अडिग है। और उनका जो ये वाक्य है, प्राप्ते च राजकार्ये पितरमप्यहम न जानामि, हम सब लोगों के लिए यह मोटो होना चाहिए, उद्देश्य होना चाहिए कि जब हमें किसी भी कार्य की रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी जाए तो हम में इतनी शुचिता होनी चाहिए कि हम किसी भी आग्रह से, किसी भी पूर्वाग्रह से, किसी भी पक्षपात से हम ग्रस्त न हों। और इस प्रकार यदि किसी भी समाज में कार्यशैली बन जाए तो वह समाज समाज नहीं, वह स्वर्ग बन जाता है।
तो मित्रों, आगे अपनी व्यवस्था को लेकर के चलते हैं। आर्यक का सुंदर सा डायलॉग है और आर्यक कहता है, अपने मन ही मन कहता है, अब क्या है कि जैसी अभी मैंने आपको सूचना दी कि जिस गाड़ी में हम अभी चर्चा कर रहे हैं कि वह चारुदत्त की गाड़ी है और उसमें वसंत सेना बैठी है, वस्तुतः उसमें वसंत सेना नहीं है, क्योंकि हमारे पाठकों को, हमारे सारे जो आप सब लोगों को यह ज्ञात होना चाहिए कि गाड़ी की अदला बदली में जो चारुदत्त की गाड़ी है उसमें आर्यक जेल से भाग करके छिप करके बैठ गया था और जो शकार की गाड़ी है उस गाड़ी में हड़बड़ी में वसंत सेना जाकर के बैठ गई थी। तो अस्तु, अभी तत्काल जिस गाड़ी को लेकर के एक संवाद चल रहा है, एक विवाद उत्पन्न हुआ है, उस गाड़ी में वसंत सेना की जगह पर अभी आर्यक बैठा है। आर्यक इन दोनों के संवाद को सुन रहा होता है और संवाद सुनने के क्रम में आर्यक कहता है कि अयम में पूर्व वैरी, अयम में पूर्व बंधु। भाई अपने मन में ही, अपने मन में बड़बड़ा रहा, अपने मन में बोल रहा है, अरे ये तो मेरा पहले से ही वैरी है और ये मेरा पहले से ही मित्र है। ऐसा प्रतीत तो होता है कि इनकी इस बातचीत से लग रहा है कि आर्यक वीरक को अपना वैरी कह रहा है, शत्रु कर रहा, कह रहा है और चंदनक को अपना बंधु कह रहा है, क्योंकि हो सकता है कि इस जीवन यात्रा में कभी इन दोनों के साथ इनका एक संबंध कहीं कुछ बना हो, विरोध हुआ हो या समर्थन हुआ हो, तो वीरक ने यहां पर इसको पकड़ने में आ, मदद किया हो और चारुदत्त इसको, चंदनक इसको छुड़ाने में लगा हो या कोई अन्य बात हो, इसीलिए वो दोनों को अपने ढंग से समझने की कोशिश कर रहा है आर्यक। क्यों? क्योंकि कह रहा है एक कार्य नियोगेपि नानयोस्तुल्य तुल्य शीलता विवाहे च चितायाम च यथा हुत भुजोर्द्वयो। देखिए क्या होता है मित्रों, कभी कभी हमें ऐसा लगता है कि हम संवाद से भी अपने हितैषी और अपने अहित चाहने वाले को बना लेते हैं। हितकर और अहितकर दो व्यक्ति आपस में किसी एक व्यक्ति को लेकर के संवाद कर रहा होता है, कोई कहेगा अच्छा है, कोई कहेगा बुरा है। तो जो बुरा कहने वाला है उसको जिस व्यक्ति के विषय में चर्चा हो रही है वह व्यक्ति उसको कहेगा कि ये तो मेरा शत्रु है, दुश्मन है। और जो उसकी प्रशंसा कर रहा होगा, अच्छा कर रहा होगा, वो समझेगा कि ये हमारा मित्र है। तो यहां पर भी चंदनक जो है वो उस वसंत सेना और चारुदत्त के पक्ष में बात कर रहा है, तो तदनुसार चंदनक जो है इनका मित्र हो गया। और वीरक जो है कि नहीं, वो अपने कर्तव्य पे अडिग है, अपने कर्तव्य में किसी भी प्रकार की हीनता, क्षीणता, दीनता नहीं दिखाना चाह रहा, इसलिए यहां पर क्या है, वह वैरी हो गया। अब उसी पक्ष की व्याख्या इस पद्य के माध्यम से हमारे सामने प्रस्तुत है कि एक कार्य नियोगेपि, अर्थात दोनों के दोनों एक ही कार्य में लगे हुए हैं, वह है राज्य की, नगर की सुरक्षा।
तो एक कार्य नियोगे भी, यानी दोनों के एक ही काम होने पर ही भी, एक ही काम में दोनों की नियुक्ति होने पर भी नानयोस्तुल्यशीलता, न अनयो इन दोनों के बीच में स्वभाव जो है एक समान नहीं है। देखने का जो नज़रिया है वह विपरीत है। दोनों तुल्यशील नहीं है, समान स्वभाव वाले नहीं है। ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार की विवाहे च चितायाम च, अर्थात विवाह में और शवदाह में, हुत भुजोर द्वयो दोनों जगह के जो आग होते हैं, उन दोनों जगह की आग में समानता नहीं होती। एक पवित्र कार्य को करने वाला होता है, एक अपवित्र कार्य को करने वाला होता है। अर्थात एक ही कार्य है दोनों जगह पर, जलाना। जो आग है, उस आग का एक ही काम है जलाना। लेकिन एक आग जो है, वह विवाह में प्रयोग में आता है और एक आग जो है, उसका प्रयोग चिता को जलाने में होता है। दूसरे शब्दों में ठीक उसी प्रकार कि दोनों में एक समानता नहीं है, ठीक उसी प्रकार वीरक और चंदनक में समानता नहीं है। चंदनक कहता है कि त्वम तंत्रिलः सेनापति राज्ञः प्रत्ययितः। भाई वीरक, तुम जो हो चिंतनशील सेनापति हो, तंत्रिल, चिंता करने वाला, चिंता पर अर्थात सोच विचार करके कार्य करने वाला तुम राजा का सेनापति हो, इसीलिए तुम क्या हो? राज्ञः प्रत्ययितः, तुम राज्ञा के विश्वास पात्र हो, तुम राजा के विश्वास पात्र हो। एतौ धारितौ मया बलिवर्दौ अवलोकय। ठीक है, ये लो कि मैंने बैल को पकड़ लिया है, मैंने जुआ को पकड़ लिया है, अब तुम जाओ और तुम देख लो, तुम चेक कर लो कि भाई कौन है, वसंत सेना है या नहीं है। वीरक कहता है कि त्वमपि राज्ञः प्रत्ययितो बलपति। भाई तुम भी, अर्थात हे चंदनक, तुम भी राजा के क्या हो, विश्वस्त सेनापति हो, बलपति है, सेनापति श्रेष्ठ सुरक्षा कर्मी हो। तस्मात् त्वमेव अवलोकय। कि तुम ही जाओ, तुम ही देख लो, मैं क्या देखूँगा, मैं ही लाओ, मैं गाड़ी पकड़ता हूँ और तुम जाकर के देख लो। तो चंदनक कहता है, मयावलोकितम त्वयावलोकितम भवति। भाई मैंने देख लिया तो तुमने देख लिया, चिंता किस बात की है? भाई मया अवलोकितम त्वयावलोकितम भवति, मैंने अगर देख लिया तो तुम्हारे द्वारा भी समझो देखा हो गया। भाई हम दोनों का काम एक ही है, हम दोनों राजा के विश्वास पात्र है। तुमने अगर देख करके कह दिया कि इसमें वसंत सेना बैठी है तो चलो मैं भी मान लिया कि वसंत सेना बैठी है। या मैं अगर तुमको देख करके कहता हूँ कि वसंत सेना बैठी है तो तुमको भी विश्वास कर लेना चाहिए कि वसंत सेना बैठी है। वीरक कहता है कि यत्त्वयावलोकितम तद्राज्ञा पालकेन अवलोकितम, और तुमने जो देख लिया वो मानो राजा पालक ने देख लिया। अब देखिए, दोनों में बहस इस बात को लेकर के हो रही है कि तुम देखो तो तुम देखो। दोनों में मतलब रिस्पॉन्सिबिलिटी यह है कि तुम जाकर के घूम करके जाओ गाड़ी के पीछे और देखो कि गाड़ी के अंदर कौन बैठा हुआ है या कौन बैठी हुई है। चंदनक कहता है कि तुम जाकर के देख लो, तू की चूँकि तुम राजा का विश्वास पात्र हो। वीरक कहता है कि नहीं, तुम ही जाकर के देख लो क्योंकि तुम भी राजा के विश्वास पात्र हो। चंदनक कहता है कि भाई मैंने देखा तो समझो तुमने देख लिया, विश्वास हो गया। तो राजा कहता है कि अच्छा नहीं, तुमने अगर देख लिया तो समझो राजा ने देख लिया, इसलिए तुम जाकर के देख लो। तो बड़ा अच्छा मतलब एक तरह से कह सकते हैं कि इस प्रकार के वाद संवाद होते रहते हैं। चंदनक कहता है अच्छा ठीक है, ऐसा करो, उन्नामय धुरम, जो जुआ है ना, उस जुआ को तुम ऊपर उठाओ। अब गाड़ी पैरेलल है, गाड़ी की ऊंचाई होगी, नहीं दिखेगा तो क्या होता है कि ऐसे में जुए को अगर ऊपर उठाएँगे तो पीछे जो बैठे लोग हैं वो नीचे की ओर झुकेगा तो नीचे देखना आसान होगा, चेक करना। चेटह तथा करोति, अब जो चेट है, गाड़ीवान है, वो वैसा ही कर रहा है और गाड़ी को उठा ले रहा है। अब बेचारा जो उसमें आर्यक है, उस आर्यक के मन में एक भय की भावना तो उत्पन्न होगी ही, क्योंकि सुरक्षाकर्मी से घिरा पड़ा है। अब सुरक्षाकर्मी चेक करने के लिए आ रहा है और अगर सुरक्षाकर्मी से पकड़ा जाएगा तो पुनः पकड़ा जाएगा, पुनः पकड़ा जाएगा तो पुनः जेल में बंद कर देगा। लेकिन फिर भी जो इस प्रकार के व्यक्ति होते हैं उनमें एक अलग किस्म की जीवटता होती है। अपने मन ही मन कहता है, अपि रक्षिणो माम अवलोकयन्ति, क्या ये जो सुरक्षाकर्मी लोग हैं, क्या ये मुझे देखेंगे अभी? अशस्त्रश्चास्मि मंदभाग्य, अरे मैं अभागा, मेरे हाथ में कोई हथियार भी नहीं है, कोई तलवार भी नहीं है कि अगर वो मेरे पास देखने के लिए आएगा तो मैं अपने बचाव में उनके ऊपर में आक्रमण कर सकूँ। यह कैसा दुर्भाग्य आ गया कि एक तो ये आ रहा है हमें चेक करने के लिए और मेरे हाथ में तलवार तक नहीं। कहता फिर भी कोई बात नहीं, अथवा या यूँ कहो कि भीमस्यानुकरिष्यामि बाहु शस्त्रम भविष्यति वरम व्यायच्छतो मृत्युर न गृहीतस्य बंधने। कहता है <clears throat> कि भीमस्य अनुकरिष्यामि बाहु, कि मैं भीम का अनुकरण करूँगा और बाहु शस्त्रम भविष्यति, कि ठीक है कोई बात नहीं, आए सुरक्षाकर्मी चेक करे, मेरे पास नहीं भी शस्त्र है तो कोई बात नहीं, मैं भीम का अनुकरण करूँगा और मैं अपने बाहु बल से उनसे युद्ध करूँगा, अर्थात बाहु ही मेरा शस्त्र होगा। वरम व्यायाच्छतो मृत्युर न गृहीतस्य बंधने, भले ही मुझे मेरी मृत्यु की प्राप्ति हो जाए लेकिन मैं बंधन में नहीं पकड़ा जाऊँगा, मैं इन लोगों की पकड़ में नहीं आऊँगा। देखते हैं क्या होता है आगे। अथवा साहसस्य तावदनवसर।
लेकिन नहीं, यह भी उचित नहीं, यह उचित अवसर नहीं है कि यहाँ पर मैं साहस दिखाऊँ। क्यों? क्योंकि इतने अधिक सुरक्षाकर्मी है और इतने अधिक सुरक्षाकर्मी से अगर मैं मैं बाहु युद्ध करूँगा तो वो उचित नहीं है। अब यह सोच ही रहा है कि पीछे से चंदनक आता है और उस गाड़ी में बैठ करके देखना शुरू करता है। जैसे ही वो आर्यक के पास आता है, आर्यक हाथ जोड़ के कहता है, शरणागतोस्मि, हे चंदनक, मैं आपकी शरण में हूँ। चंदनक संस्कृतमाश्रित्य अभयम शरणागतस्य। ऐसा लग रहा है चंदन कि राजकीय व्यवस्था से, राज व्यवस्था से खुश नहीं है, इसलिए अप्रच्छन्न, सॉरी, प्रच्छन्न रूप से वह आर्यक का साथ दे रहा है। इसलिए इमीडिएटली अपनी भाषा का परिवर्तन करता है। देखिए, अभी तक जो वीरक और चंदनक का जो कन्वर्सेशन है वह प्राकृत भाषा में है। अब चूँकि हम सभी लोग टेक्स्ट पढ़ते हैं Sanskrit के माध्यम से, इसलिए उस प्राकृत छाया को यहाँ पे प्रस्तुत करना उचित नहीं था। लेकिन उचित यह है कि जब यह लिखा गया कि संस्कृतमाश्रित्य, अर्थात वह चंदनक Sanskrit का आश्रय लेकर के बोलता है, और जैसे ही व्यक्ति अपनी भाषा सामने वाले से कन्वर्सेशन का माध्यम में लाता है उस भाषा को, सामने वाले का जो विश्वास है वो बढ़ जाता है और उनको मन में इनके प्रति अपनत्व का भाव जागृत होता है। तो जैसे ही चंदनक संस्कृत आश्रित्य कहता है और अभयम शरणागतस्य कहता है, कहीं ना कहीं आर्यक को सांस में सांस आया होगा। और चंदनक ने भी कह दिया कि नहीं, किसी भी प्रकार का भय आपको नहीं करना है, आप मेरी शरण में आए हुए हैं और शरण में आए हुए को निर्भय बनाना मेरा ये कर्तव्य है। आर्यक कहता है, त्यजति किल तम जयश्रीर जहति च मित्राणि बंधु वर्गश्च भवति च सदोष हास्यो यह खलु शरणागतम त्यजति। चंदनक, मैं आपसे क्या कहूँ, त्यजति किल तम जयश्री, भाई राज्य लक्ष्मी जो विजयश्री है उसका साथ छोड़ देती। जहति च मित्राणि बंधुवर्गश्च, मित्र साथ छोड़ देते हैं और बंधुवर्ग जो अपने स्वजन है वो भी साथ छोड़ देते हैं। और वह व्यक्ति सदैव हास्य, हास्य का उपहास को प्राप्त होता है। सदोपहास्य है, सत उपहास्य, यानी एक श्रेष्ठ श्रेष्ठ हास्य उनका मजाक उड़ता है। किनका? यह खलु शरणागतम त्यजति, जो शरणागत का साथ छोड़ देता है। अर्थात मैं आपकी शरण में हूँ, आपका यह कर्तव्य है मेरी रक्षा करना। हे चंदनक, आप बखूबी जानते हैं, जो शरणागत को शरण नहीं देता उनको उनकी लक्ष्मी उनका साथ छोड़ देती, उनके मित्र साथ छोड़ देते, उनके स्वजन साथ छोड़ देते, और ऐसा व्यक्ति जो है वो सदैव उपहास को प्राप्त होता है।
चंदनक कहता है, कथमार्यको गोपाल दारक श्येन वित्रासित इव पत्र रथ शाकुनिकस्य हस्ते निपतितः। एषो नर अनपराध। शरणागत आर्य चारु दत्तस्य प्रवहणमारूढ़ प्राणप्रदस्य में आर्य सर्विकल सर्विलकस्य मित्रम। अन्यतो राजनियोग। बड़ा सुंदर है, बड़ी सुंदर व्यवस्था है। मित्रों, हम अपनी इस व्याख्या को, अपने इस परिचर्चा को आगे भी बढ़ाते रहेंगे कि आर्यक के साथ आगे क्या होता है, आर्यक किस प्रकार अपनी रक्षा कर पाता है, या आर्यक को चंदन का, चंदनक का सहयोग प्राप्त होता है कि नहीं, हम इसकी चर्चा करेंगे। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, आपने ध्यानपूर्वक सुना।